हलो दोस्तों मैं देव और देव इन वीजवल ट्रेडिंग में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम बात करेंगे एक मैजिकल केंडल पैटन के उपर ठीक एक मैजिकल केंडल पैटन के उपर आप इसे स्ट्राटेजी भी कह सकते ठीक है मेरे लिए strategy है आपके लिए candlestick pattern हो गया जो आपको समझना हो वो समझिए और जो इस वीडियो पर नए आये हैं तो उनको मैं बता दूँ कि मेरे इस strategy की accuracy आपकी 95% कितनी है 95% अगर इतनी accuracy अगर इस strategy की नहीं निकले ठीक है नहीं निकले दावे के साथ बोल रहा हूँ नहीं निकलती है तो comment box में जो मर्जी हो जैसे वैसा comment कर देना ठीक है और इस वीडियो के नीचे like बटन के बगल में dislike का बटन उसको प्रेस करते हुए चले जाना है ठीक ह कर देना और जो हमसे जुड़े हुए हैं मेरे subscriber क्या मेरे subscriber already जो मुझसे जुड़े हुए हैं जो मुझसे आसा रखते हैं कि कुछ मैं ऐसा content लेके आऊं क्योंकि इसलिए तो आपने मुझे join किया है या इसलिए तो आपने मेरे channel को follow किया है यहीं चाते थे ना मुझसे अगर मैं इस पर खरा नहीं उतरता हूँ तो आप डिसलाइक कर सकते हो अनसब्सक्राइबर कर सकते हो जो मरजी हो वो कर सकते हो पर अब मेरी सर्थ सुनो सर्थ ये है कि ये वीडियो 20 मिनट का हो चाए 25 मिनट का हो देखना पूरा है पर जो आपको जो करोगे न आप वो इसको पूरा कंप्लीट देखने के बाद ही करना पहले जाकर कुछ करमत देना ठीक है पहले कंप्लीट देखो अपनी जिन्दगी के आमूले समय को मुझे दो उसके बाद में सोचना आगे करने की क्या करना है ठीक तो दोस्तो आज मैं सिखाने वाला हूँ एक स्ट्राटेजी एक केंडल पैटन जिसको मैंने खुदने नाम दे रखा है उसका नाम है राम बलराम क्या नाम है राम बलराम यह मेरी स्ट्राटेजी का नाम है देखिए मैं इंडियन हूँ, बारतिय हूँ और मैं मेरे इसाफ से नाम रखता हूँ, मेरे जो भी है मैं जिसको फोलो करता हूँ, क्योंकि मुझे मज़ा आता है, मैं चाइना से नहीं हूँ, मैं अमेरिका से नहीं हूँ, तो मैं इंगलिस नाम नहीं रख सकता, मुझे इन चीजों में मज़ा आता है तो मैं यह नाम रखूँगा आपको जो समझना हो सीखिए मैं उसका इंगलिस नाम भी बताऊंगा आपको और हो सकता है आपने उसके उपर कहीं लोगों की वीडियो देखे हो पर आज इस वीडियो के बाद वो सब वीडियो दुन्दला जाएंगे इस वीडियो के बाद वो वीडियो सब फिके पड़ जाएंगे ठीक और इंगलिस में इस कैंडल को कहते है आपकी इंसाइड कैंडल क्या कहते है इंसाइड कैंडल पैटन ठीक है नाम सुना हुआ होगा आपका नहीं सुना होगा तो मैं एक चीज बता देता हूँ मान लीजिए कि यह एक candle बनी मार्केट के अंदर एक candle बनती है सेब चाये जैसी कोई फरक नहीं पड़ता है यह candle आपके one horse पर बने one horse पर बने one day पर बने 15 मिनट पर बने ठीक है चाये हम intra day के दोरान केवल 15 मिनट के उपर इसके उपर वर्क करने वाले ठीक है आप इसको swing trading के लिए one day और one horse पर भी देख सकते हैं काम किस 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 पर करती है आज मैं सिखाऊंगा मेरे darling के उपर my darling nifty क्या my darling nifty ठीक इसके उपर सिखाने वाला हूँ और इसके उपर इस pattern के अन्दर accuracy 99% हो जाती है यह चीजे मैं आपको खुद यहां पर लिखकर या बोलकर नहीं समझाने वाला मैं यहां पर आपको इस candle के बारे में समझा कर चार्ट के उपर लेके जाऊंगा explain करने के लिए वहां पर मैं explain करूँगा वहां आपको मैं trade लेना सिखाऊंगा कैसे trade ले सकते हो हाला कि इस candle के कुछ नियम और काईद रहने वाले है ठीक जने समझना बहुत जरूरी है देखिए inside candle का मतलब होता है कि एक candle बने ठीक है यह candle बन गई शेप चाहे जैसी हो यह आपकी hammer बन सकती है यह आपकी ultra hammer बन सकता है यह आपकी shooting star candle बन सकती है चाहे जो candle बन जाए यह वाली candle चाहे जो बन जाए ठीक और जो second candle होती है उसे कहते हैं baby candle क्या कहते है baby candle यह भी किसी भी सेप की बन सकती है अब मेरी language में सुन लो यह हमारे बन गई राम जी ठीक है और यह हमारे बन गई बलराम जी यह है मेरी language ठीक है इतना आपको समझ में आ गया तो अब सर्त क्या है सर्तसर यह है कि जो आपकी inside candle है मेरी बासा में राम जी और बलराम जी तो राम जी बड़े होंगे और जो छोटी वाली केंडल होगी इंगलिस में कहें तो बेबी केंडल बलराम जी इन से छोटे होंगे सर्ती ये है कि ये पैटन तब बनता है जब बलराम जी राम जी को ना उपर की तरफ ना नीचे की तरफ ब्रेक करें, ठीक है, इनकी परीदी के अंदर रहें, इतना आपको समझ में आ गया, तो और इंगलीज में सुन लीजिए, यह आपकी मदर केंडल है, यह आपकी बेबी केंडल है, मदर केंडल को बेबी केंडल ना उपर की तरफ ब्रेक क करें कि अंग्रेजु समझ में आ गया अब तो सुन लो यह थोमारी मदर केंडल वह यह थोगी ह्यां राम जी बं राम जी किसी वह समझ भी निए ठीक है आप चाहिए डूसरा पंगा आता है इस केंडल के अंदर कि आपकी जो इंसाइड खेडल है वह greeन हो यह ग्रिन हो गई और आपकी बेबी केंडल ठीक है वो केंडल अगर रेड कलर के अंदर हो देखिए अगर इस केंडल ने अगर ये केंडल अगर इतनी बड़ी बन जाती है तो फिर हमारा यह setup खतम, बाई-बाई, यह setup तब ही वर्क करेगा जब आपकी candle केवल इतनी वर्क करें, इतना रहे, तब ही आपका setup वर्क करेगा, कि आपकी baby candle, आपके mother candle को ना उपर की तरब ब्रेक करें ना नीचे की तरब ब्रेक करें, इंट्रा डे के दोरान 15 मिनिट के चार्ट पर हम इस चीज पर काम करने वाले हैं, 15 मिनिट के चार्ट पर हम इस चीज के उपर वर्क करने वाले हैं, ठीक है, इतना आप लोगों को समझ में आ गया, ये कलर के मैथड है, ये हम इस वीडियो के भी दो पार्ट रहने वाले हैं, अगर रियल में सीखना चाहते हो तो अधुरा ग्यान लेने वाले पांच मिनट में इस वीडियो को देखके चले जाएंगे, पर रियल में अगर देव से आसा करते हो, सीखने गी, तो इस पार्ट, इस स्ट्राटेजी कहलो, इसके भी दो पार्ट रहने वाले, क्योंकि एक बा मेरे से मारे नहीं जाते हैं, ठीक न, तो यह हो गई बात, अब कर लेते हैं, चाट के उपर बात, फिर करूँगा बकवास, मेरी बकवास में बहुत मज़ा आते हैं, अगर आप नए हो आपकी जिंदेगी बनने वाली है, अब यह आप नए नए हो, मगरूर सा दिखाई दे तहूं मैं आपको, देखिए, अब देखना, शोट तरीकी से देखना, यह केंडल, आपको मैं इसके अंदर एक चीज और बताऊंगा, क्या चीज बताऊंगा, कि एक महिने के अंदर 22 दिन हमारा मार्केट प्रेडे वर्क करता है, 22 दिन वर्क करता है, टाइम रहता है, 9.15 स 50 से आपका 3.30 तक, खीक है, अंगरेजों के लिए 9.56 से 3.50, खीक है, तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं, कि, यह केंडल पैटन, 16 दिन तो वर्क करता ही करता है, 16 देज, तो वर्क करता ही करता है, बाइस दिन के मार्केट्स डेज के दोरान ठीक 16 दिन वरक करता है अब दूसरी एक चीज और सुनो सबसे इंपोर्टेंट मैं आपको एक ऐसा टाइम बताऊंगा एक ऐसा टाइम बताऊंगा फिक्स टाइम जिस टाइम पर यह स्ट्राटेज अगर बनती है तो उस टाइम पर इसकी जो एकुरसी है वो 99% होती 99% होती पर वो टाइम में इस वीडियो में कब बताऊंगा उसको सुनने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना ही पड़ेगा कर लो बाद ऐसा बहुत जिद्धे आदमियों को ऐसे थोड़ी ना बता दूंगा ऐसे थोड़ी बता दूंग समा बांद के बताऊंगा पूरा क्योंकि बस यही है कि आप इस पूरे मेरा कहने का मतलब यही है कि आप कैसे भी इस वीडियो को complete देखे और अच्छा खासा मार्केट से profit निकाल सके यह स्ट्रेजी उन लोगों के लिए काफी work helpful रहने वाली है जिनका बैसा fund 10,000 या 20,000 वाली है अगर उनकी अंदर patience है तो रामबान की तरह काम करने वाली है solar days के अंदर अगर यह setup बनता है तो solar days के दोरान वह वाइसा market से 2,000-5,000 रुपे बना कर लेके जाने वाले है पर सर्त यह है कि उनके अंदर patience होना चीए ठीक है तो दोस्तों आगे बात करेंगे उससे प यह हमने किया chart को काफी बड़ा ठीक है यह देखिए inside candle होती है आपकी यह हो गए आपकी inside candle यह हो गए आपकी baby candle ठीक है जब भी आपकी baby candle inside candle को उपर या नीचे की तरह break नहीं करती है candle कैसी भी बने कोई फरक नहीं पड़ता है hammer बन जाए कोई फरक नहीं पड़ता है पर जब भी inside candle के अंदर baby candle बनती है उसके बाद में जो breakout आता है नीचे या उपर वो वैसा बड़ा जबरदस्त होता है बड़ा जबरदस ब्रेक आता है अगर आप देखे तो यह देखिए देखिए अगर आप देख रहे हैं तो यह देखिए breakout आप हमने अगर इस setup को पकड़ा होता मार्केट आपका कहां पर है 17,260 ठीक है और मार्केट आपका कहां चले जाता है मार्केट चला जाता है आपका 17,400 लगबग अगर आप मान के चले तो निफ्टी के अंदर क्या मेरी डार्लिंग के अंदर आपको 160 पॉइंट की मुवमेंट मिल जाती है अब साइड की अब आप सोच रहे होंगे कि एक बार इसने बता दिय हे तो यह अपने आपको बता रहा है ऑbench यह टो यह चाट के उपर जितने बोक्स बने वे ना यह यह जितने बॉक्स देखर हो ना मैं इसको छोडा कर देता हूं काफि बेखा इस ज ही जितले बोक्स बने वे ना आज रहे हम नेट की ठोड़ी प्रोब्लम मारी स्था धीर ड के उपर मैंने काम कर रखा है प्रोफिट कमा रखा है 99 परसेंट इसकी अकुरेसी है अब दिखाता हूँ एक एक करीब चलके एक एक दिखाता हूँ देखिए अभी क्या हलके में ले रख्यो देव को या यह देख लिए आपने अब देखिए यह वाली यह देखिए जब भी आपकी inside candle बनती है बेबी केंडल के के अंदर बेवी यंदाल बनती है उसके बाद में जो ब्रेक आटा रहा टा ब सी इदर यह सबकर यह लिकल ग्लाइक उसके बाद है इसके डेख लाइस तरत Sophia इस अतसम्मा छेतरी का मारेट उसका यह आपकी बेव ऐब केंडल बनती है इसके अनदर बेवी candle बनी उसके बाद जो breakout आता है वो देखी बैसा भी इस breakout के अंदर nifty के अंदर minimum से minimum 60 point heavy से heavy 1500 point इतना तो मिलेगा ही मिलेगा इतना तो मिलेगा ही मिलेगा जब भी ये breakout आता है और 60 point का मतलब समझते हो क्या अगर expiry वाले दिन या expiry से एक दिन पहले अगर आप इस चीज पर वरक करते हो आपको इस setup मिल जाता है तो बैसा 20 रुपे की चीज भाग के आपकी 60 रुपे या 70 रुपे की हो जाती है अगर आप expiry या expiry से एक दिन पहले इस चीज के उपर वरक करते हो तो क्या expiry या sorry मैंने इसको बताया नहीं लास्ट वाला ये है लास्ट वाला ये है ये देखें जो लास्ट का आपकी expiry वाला दिन था वो ये था इसके अंदर बनी उपर की तरफ एक इंसाइड केंडल उसके अंदर बनी एक बेबी केंडल उसके बाद में जो breakout आता है देखिए इसी के उपर मैंने ट्रेड ली थी आपको दिहान हो तो अच्छी तरह कहां ट्रेड ली थी ये देखिए हमारा टेलिग्राम चैनल दोस्तों यह हमारा टेलिग्राम चैनल है ओफिशियल चैनल है और आप इससे जुड़ सकते हैं जहां पर मैं जो स्ट्रेजी आपको यूटुब पर देता हूं उसके उपर यहां काम करके बताता लाइब आप लोगों के साथ में ट्रेड लेता हूं तो यह हमारा ओफिशिल चैनल है इस टेलिग्राम चैनल के अलावा मेरा कोई चैनल है नहीं और देव के आज़ता है देव मार्केट के दोरान यहां पर एक दिन के अंदर एक ओडियो जरूर रिलीज करता है रिकोर्ड क कि मेरे नाम से अब पहले आठ चैनल थे अब बन गए है बारा चैनल तो अगर आपको मेरे चैनल पर जोइन होना है आप नए हो जोइन होना है तो इसी वीडियो के कमेंट बोक्स के अंदर आपको इसका लिंक मिल जाएगा लिंक के साथ ही मेरे नंबर मिल जाएंगे मेरे प सकते हैं और मैं आपको लिंक दे दूँगा ठीक है यह प्रोसेस है पर आप इंट्रा यह टेलिग्राम पर जा कर अगर आप यह नाम अगर टाइप करके अगर मुझे खोजने वाले हैं तो आप गलत जगे जाने वाले थे 100 to 100% ठीक है तो अब चलते हैं वापिस चार्ट के उपर देखिए अभी तक यह अदूरा ग्यान दिया है पूरा ग्यान नहीं दिया है तो सबसे बड़ा जो सैटप बनता है कितने सैटप बने देखिए एक दो तीन देखते जाईए चार ठीक है अभी तो देखते जाईए पा 5 ठीक है 6 7 ठीक है 8 ठीक है और यह देखिए आठ के बाद में इदर देखिए 9 10 यह देखिए 10 वा सैटप में आपको बताया था जब ठीक है और यह है 11 सैटप यह कुछ खास रहने वाला है देखिए आपको जो सबसे अच्छा टाइम फ्रेम मिलेगा ना काम करने के लिए न यह स्टाटेजी सबसे ज़्यादा निफ्टी के अंदर कब बनती है चार साल के एक्सपिरियंस के साथ कह रहा हूं 4 यह के एक्सपिरियंस के साथ यह स्टाटेजी बनेगे आपकी 11 30 से लेके आपकी एक बज़े के बीच के अंदर ठीक है और अगर फिक्स 12 बज़े बनती है fix अगर 12 बजे बनती है तो सोने पे सुहाग हो time के साथ बात करूँगा time के साथ बात करूँगा और morning के अंदर first candle के अंदर बनती है अगर ये moment पकड़ना चाहते हो ये वाली moment ठीक है ये वाली अगर moment पकड़ना चाहते हो तो इसी video का second part के अंदर अगर morning में इस moment को पकड़ना चाहते हो तो इसके उपर बात करेंगे पर उसके लिए वही बात है आपका प्यार आपका जो भी आप कर सको उसके लिए देखिए अब इसमें आप time देखते जाएगे नीचे की तरफ time के साथ बात करूँगा देखिए time चार्ट पर जाकर देखिए ये time क्या हो रहा है एक एक बज़ रहा है वन पीम ठीक है आप चार्ट पर जाकर बैस अगर गोर से देखेंगे तो बहुत कुछ बताता चार्ट बहुत कुछ बताता है ये देखिए दूसरे दिन कहां बनी fix एक बज़े time देखिए नीचे की तरफ फिर दूसरे दिन कहां बनी 12 बज़े ठीक है और जब भी बनती है ये कितने बज़े बनी 2 बज़े ठीक है ये तो हो गई अब बात कर लेते हैं इसके back के अंदर इतनी थोड़ी बनी थी एक महिने के अंदर तो movement देख लो time देख लो कितना हो रहा है लगबख साड़े बारा का time हो रहा है ये बारा बज़े उसके बाद में ये आपका ये देखिए तो इसको जूम करते हैं थोड़ा जूम करते हैं आपको तो साइद दिखता ज़्यादा होगा पर मुझे बहुत कम दिखता है ये देखिए time देखिए fix आपका साड़े बारा बज़े बारा थैटी जो मैंने आपको time बता है ना साड़े ग्यारा बज़े बाद से लेके एक पीएम के बीच में ये setup बनता है 22 दिन के अंदर 16 दिन तो बनेगा ही बनेगा और accuracy 99 परसेंट अगर एक भी तरफ अगर ऐसाल ही टुआ हो तो बता दो एक भी तरफ जाकर आप इसको चेक कर सकते हो डेट के इसाब से डेट के इसाब से आप जाकर इसको चेक कर सकते हो मेरा तो चार्ट ही गाइप हो गया हूँ मेरा तो चार्टrov हो गया दोस्तों आक्सिल में क्या है हमारे आज यहां पर सर्वर की थोड़ी प्रोबलम आ रही है चार्ट गया नहीं हुआ हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है वीडियो में डिलीट टीख भी करने वाला और आपकी बेबी केंडल बन गई उसके बाद में अगर नीचे की तरफ इसको गर ब्रेक करती है तो आपका एसल क्या रहेगा आपका एसल रहेगा आपकी इंसाइड केंडल का टॉप आपकी इंसाइड केंडल का टॉप इसका एसल रहने वाला है अगर नीचे की तरफ ब्रेक करती है 15 मिट की candle और नीचे की तरफ आती है बापिस अगर ही उपर की तरफ जाती आज तक तो ऐसा हुआ नहीं निफ्टी के अंदर तो आप जाके एक खुज चार्ट पर अगर जाकर देखेंगे इस चीज को तो निफ्टी के अंदर आज तक ऐसा हुआ नहीं आज तक ऐसा हुआ नहीं 95% इसकी एकुरेसी है कि मार्क इंसाइड केंडल बने उसके बाद में एक बेबी केंडल बने और वो आपिस नीचे की तरफ उपर चले जाए ये केवल 5% होगा वो कब होगा जब मार्केट के अंदर कोई न्यूज आ जाए या फिर मार्केट आपका वोलेटाइल हो जाए या कुछ ऐसी कुछ न्यूज बेस पर ही मान के चलिए कि आपका हैसल हिटो को वरना इसके अंदर एकुरेसी 95% और अब इसके अंदर हम ये लेके चलते हैं कि हमारा टार्गेट के रहेगा तो बैसा आप इंसाइड केंडल का हाई और लोग मार्क कर ल कि ये कंडल कित्नी बड़ी है 30.000 किंडल किते पॉयंट की कंडल है 30.000 की कंडल है ठीक है अब हमें अगर इसमें अगर प्रोफिट लेना हो तो कितना ले सकते हैं तो हमारा जो नीचे की तरह market 30 point की candle बनाता है inside तो अब हमें profit अगर रहसो निकालना है तो हमें चाहिए double कितनी point की moment तो कम से कम हो 60 point की moment चाहिए हमें तो market देता है आपको 17,610 यह देखो इदर यहां से बनता है और यहां तक आता है कहां तक आता है 17,550 कितने point की moment हो गई अगर आप मान के चले तो fix 60 point की moment हो गई 60 point के अंदर तो बैसा market के अंदर वो खाड़ सकते हो जो आज तक आपने उखड़ा ही नहीं अब कर लेते हैं नियम और काईदे की बात देखो दोस्तों बात ऐसी है कि अब भी हाल फिलाल इस वीडियो के अंदर क्योंकि इस वीडियो को अगर मैं पूरा बनाना चाहूं तो यह वीडियो हो जाएगा बैसाब एक गंटे का वन होर्स का वीडियो हो जाएगा एक गंटे से भी ज्यादा का हो सकता है तो अभी इस पार्ट के अंदर केवल और केवल मैंने आपको बाइक के उपर बैठना सिखाया है, अब आप बोलोगे बीच के अंदर बाइक कहा गई, सुनो तो सही देव की बात, अभी मैंने आपको केवल बाइक के उपर बैठना सिखाया है, ठीक है, और आपके हाथ में दे सुबह 9.15 पर open हो जाएगा आपके लिए दोड लगाने के लिए, पर ध्यान ये रहे कि हाईवे के ऊपर गड़े भी होते हैं, क्या होते हैं, गड़े भी होते हैं, red light बत्ती भी होती है, गाड़ी की रैस को थोड़ी धीमी भी करनी होती है, कहाँ धीमी करनी होगी, कहाँ ते सब्सक्राइब सब्सक्राइब और बेबी केंडल अगर दो ग्रीन केंडल बन जाए तो उसके उपर क्या मुवमेंट रहेगी अभी तक तो आपने गिरावटी देखिए तेजी के अंदर कैसे काम करोगे तो यह कई चीजे हैं जो आगे इसका अगला पार्ट आएगा वो कब आएगा वो बैसा तब आएगा जब आपका प्यार मुझे दिखेगा वो कैसे दिखेगा देखिए मैं मुझे चाहिए के वल आपका लाइक आपके कमेंड्स आपको क्या चाहिए मुझसे क्या रिक्वाइनमेंट है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है आप अमारे वीडियो पर नए है तो आप ये चैनल आपका है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, काफी एजुकेशन वीडियो मैंने हलाकि भी बनाए है, क्योंकि मेरे उपर वैसाम दयाने आप बूत सवार हुआ है, फेमस होने का, मजे लो आप भी, करो यार, देव कुछ चारा है तो कुछ दो ना, मैं दे रहूं न आपको, जो भी दूँगा, उसकी एकुरेसी 90% अबाव ही दूँगा, और हर सटेडे और संडे, हर सटेडे और संडे, ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे, ऐसे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे, टेलिग्राम चैनल जोइन कर लीजिए, और एक कावत सुनाता हूं, सुन आपको, जो आपको, आपको, रस्मलाई पचानी नहीं आती, आप खाना ही नहीं जानते, आप क्या करते हो, रस्मलाई लेके दूसरे दिन उसी रस्मलाई को मार्केट में लुटा आते हो, इसके उपर भी बात करने वाले है, नेक्स्ट वीडियो में, जो आने वाला है, क्या आप पैसे को कैसे सेफ रख सकते हो, कैसे आपको पता चले कि आज मार्केट के अंदर बड़ी मुवमेंट होगी, या आज मार्केट के अंदर बड़ी मुवमेंट नहीं होगी, आज मार् के अंदर इन सब के उपर बात करने वाला हूँ और एक बात और सुनो देखो एक कावत है तुलसी नरका क्या बड़ा समय बड़ा बलवान बिली लूटी गोपिया वही अर्जुन वही बाण सुन लिया दुबारा सुनो तुलसी नरका क्या बड़ा समय बड़ा बलवान बिला है माबारत काल का जिसके अंदर क्या होता है कि जो हमारे माबारत काल के अंदर जो सबसे बड़े दनुर्दर होते हैं उनका नाम होता है अर्जुन का नाम होता है अर्जुन आप से रिलेटेड़ी है ये इसलिए सुना रहा हूँ तो होता क्या है कि अर्जुन व्रद्द हो जाते है और उनके सामने गोपियों को लूट लिया जाता है भीलो द्वारा किनके द्वारा भीलो द्वारा ठीक है पर अर्जुन वही है पर ऐसा मरत है कुछ करने में उनके सामने गोपियों को लूट लिया जाता है अर्जुन का वही बान जिसका नाम है गांडिव, वहां रखा रहता है, तीर गांडिव उनका रखा रहता है, पर कोई मतलबी नहीं है, क्योंकि समय बड़ा बलवान है, भाई साहब, उस अरजुन के सामने जिसके गांडिव की टंकार से बड़े-बड़े योद्धाओं के कलेजे काप जाया करते थे, उसक मुवमेंट है न, आपकी 3-30 तक नहीं होती है, 9-15 से 3-30 तक मुवमेंट नहीं होती है, मुवमेंट होती है, ज्यादा से ज्यादा 15 मिनट के या 30 मिनट के, अगर होनी होती है तो, अगर समय का सदूपियो कर लिया, मुवमेंट पकड़नी आ गई, तो बैसा बनेगा पैसा, ठीक है? बनेगा पैसा और समय निकल गया तो अरजुन की तरह हतियार लेकर बैठे रहोगे पर हमारा तियार क्या है? हमारा तियार पैसा जो हम अपने डीमेट अकाउंट पर डाल के रखते हैं यह किसी काम का नहीं है मुमेंट निकलने के बाद यह किसी काम का नहीं है काम का कैसे नहीं है क्योंकि 200 रुपे का माल 200 रुपे पर चले जाएगा मुमेंट के अंदर तो अब आपका मन होगा यार यह 200 से एक बार 180 आ जाए तो मैं इसे पकड़ दू और आप यहीं गलती करोगे 100 से पकड़ोगे और यहीं साला 100 रुपे पाजाए और क्या होगा लोस तो समय का सद रुपियों कीजिए और कहीं लोगों के प्रस्न होते हैं कि क्या मेरा इस्टूडेंट गूरूप है और मैं स्टूडेंट गूरूप चलाता हूँ और दूसरी तक में मेरा स्टूडेंट गूरूप में मेरी सर्टों पर चलाता हूँ मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है मेरे पाड़र राजता या ना मैं मैं उसकी कहीं पर प्रक्रद करता हूँ और सर्थ यो और कि 10 गलती एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैबारत और लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, सेर कर लीजिए, जो करना हो, जितना आपका प्यार मिलेगा, आप अपना अगर 10% देंगे, देव आपको 110% लोटा कर देगा, मेरी गारंटी है, पर तब जब आ नहीं समाप्त करते हैं, जैहिंद जैबारत राम राम साथ